नमस्कार मैं हूं सुशान सिना पूरा देश इस वक्ट पूछ रहा है कि देश की बेटी भावना किशोर कब जेल से रहा होगी पूरा देश अरविंद केजरिवाल से जवाब मांग रहा है कि भावना को फटजी मुकदमा बनवा कर क्यों गिरफतार करवाया पब्लिक पूछ रही है कि केजरिवाल जी शीश महल पर टाइम्स नाउ न भारत के सवाल क्या इसलिए आपको चुब रहे थे पिछले करीब 19 गंटे से हमारी नॉन स्टॉप कवरेज जारी है और ये कवरेज आगे भी जारी रहेगी और ये लड़ाई ये पूरा प्रयास भावना को न्याय दिलाने को लेकर तो है ही लेकिन जो लोग ये मान कर बैठ गए है कि वो इस देश के चौथे स्टम्ब पत्रकारों को डरा कर किसी मामले में फसा कर दबाव बना कर सवालों से बच जाएंगे उनका ये भ्रहम भी तोड़ना है मामला अदालत में है अदालत का पूरा सम्मान है अदालत की कारवाई पर कोई सवाल भी नहीं टाइम्स नाव नवभारत की टीम अदालत में भी कानूनी लड़ाई लड़ रही है हम इस मामले को high court लेकर गए हैं और वहाँ सुनवाई भी चल रही है हमें उम्मीद है कि वहाँ से कुछ ना कुछ जानकारी थोड़ी देर में मिल जाएगी मामला high court लेकर गए हम high court चला गया मामला और वहाँ पंजाब सरकार ने अपने सबसे बड़े वकील को भेजा है आप सोचिए अर्विंद केजरिवाल जी ने कैसे इसमें ताकट जोंक रखी है एक महिला रिपोर्टर का केस है और उसको हाई कोट में सुनने के लिए कोई भी सरकारी वकील जा सकता था वहाँ सबसे बड़ा जो पंजाब सरकार का वकील होता है वो भेजा गया है और ये प्रयास लगता है जैसे भावना को जेल में कैसे और जादा रखा जा सके मैं फिर से कहता हूं किस लेवल पर आ गए केजरिवाल जी कहां तो देश में नई राजनीती लाने का दम भर रहे थे प्रेस फ्रीडम की फिक्र में दुबले हुए जा रहे थे कहां तो मीडिया की स्वतंतरता और सवाल पूछने की आजादी को लेकर बहुत चिंतित थे और कहां एक मामले में अपना सबसे बड़ा वकील भेज दिया कि जाइए हमें रिप्रेजेंट कीजिये इतना बड़ा मामला हो गया किसी भी तरीके से इस मामले में फैसला जो है अरविंद केजरिवाल सरकार को लगता है कि भावना के पक्षमिना इसलिए बड़े से बड़ा वकील भेज़ो लेकिन हमें पूरा यकीन है कि हाइखोट इस मामले को सुनेगा और एक-एक तथ्य जरूर देखने के बाद न्याएं करेगा लेकिन इससे पहले कि वहाँ से क्या खबर आती है मैं आपको बताऊं क्योंकि हमारी नजर है उस पर क्या वहाँ सुनवाई होती है क्या होता है लेकिन मुझे तो ये देखकर अजीब लगता कि कहां प्रदान मंतरी से लड़ने चले थे अर्विन के जिवाल गरी मंतरी से लड़ते थे और कहां एक पत्रकार से एक बेटी से लड़ने पर आ गए एक सवाल पूछने वाली महिला पत्रकार से लड़ने लग गए पूरा सिस्टम जोग दिया है कि जैसे नवारत को ये मेसेज जाना चाहिए कि देखो मुझसे सवाल पूछोगे ये होगा तुमारे से अब मैं आपको कुछ फैक्ट्स बताता हूँ पंजाब पुलिस शुक्रवार को शाम चार बजे भावना किशोर, कैमरा मैन मृत्यूंजे और ड्राइवर परमिंदर को अपने साथ ले गई शाम चार बजे लेकिन पुलिस में स्टेशन में F.I.R दर्ज हुई रात 9 बज कर 40 मिनट पर आप इस कॉपी में को देखिए F.I.R की कॉपी को इसमें साफ साफ लिखा है कि भावना किशोर के खिलाफ F.I.R दर्ज हुई है रात 9 बज कर 40 मिनट पर घटना का वक्त भी देख लीजे लिखा है कि दोपहर 12 बजे से रात 8 बज कर 40 मिनट तक घटना हुई 12 बजे से रात 8 बच कर 40 मिनट तक गटना होती ही रही और पुलिस को पहली शिकायत रात 8 बच कर 55 मिनट पर लिखी ये F.I.R. में लिखा है और आपके सामने विज्वल है जिसमें गाड़ी में पुलिस वाला बैठकर पुरुष पुलिस वाला बैठकर और लेके जारा गाड़ी को तो पहली इन्फॉर्मेशन 8 बच कर 55 मिनट पर कैसे मिली भाई और जनरल डाइरी में 8 बच कर 55 मिनट पर इसे दर्ज कर लिया गया ये लिखा जा रहा है अब आप ये चीजे देखिए आपको समझ में आ जाएगा कि मनशा क्या है सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि घटना की सूचना रात आठ पचपन पर मिली तो शाम चार बज़े गिरिफतारी कैसे हुई F.I.R रात नौ चालिस पर लिखी गई तो शाम चार बज़े भावना को थाने क्यों ले जाया गया ये बताइए न बॉस ये तस्वीर बताइए ये तो दिन की तस्वीर है ये रात आठ बचकर पचपन मिनट पर अलग से सूरज बंजाब में चमकवाये थे क्या अलग से चमकाये थे सूरज क्या कि चमको चमको भावना को लेकर जाएगी पुलिस ये दिन का विज्वाल सबको दिख रहा है शाम चार बज़े के करीब कहा जा रहा है उसको थाने ले जाया गया है तो रात नौ चालिस पर F.I.R की हुई इसका जवाब कौन देगा अर्विंद केश रिवाल जी भगवन मान जी इसका जवाब कौन देगा और वो भी एक महिला के साथ इतनी देर मैं बार-बार इसलिए तो कह रहा हूँ इस देश की मा, बेटी, बेहन वो सब देखें कि इस देश की बेटी के साथ दिल्ली के बेटे ने क्या किया है वैवार आपकी बेटी होती दिन, दोपेर पुलिस उसको लेकर जाती और 9.40 तक F.I.R नहीं होती और उसके बाद उसका फोन नहीं उड़ता उसका फोन स्विच ओफ आने लगता एक मा के तोर पे सोची आप पर क्या बीती जो आपको अंदर महसूस होगा वही बाबना की मा को महसूस हुआ है आपकी बेटी, आपकी बेहन के साथ ये होता तो क्या आपको स्विकार ये होता क्या हम कोई फिल्म देख रहे हैं कि एक पावरफुल लेता, पूरे सिस्टम को उखाड फेक देगा, पूरे नियमों की धजियां उड़ा देगा और पब्लिक उसके सामने लाचार हो जाएगी ये फिल्म चल रही है क्या और ये वही अर्विंद केजरिवाल है जो मीडिया को लोकतंत्र का चौता स्थम बताने का आज की डेट में तो कह सकता हूँ नाटकी करते थे 29 मार्ज 2023 को दिल्ली विदानसभा में केजरिवाल का दय दिया हुआ ये बयान सुन लीजे कैसे वो बीजेपी पर मीडिया को डराने का अरोप लगा रहे उसके बाद आगे की बात बताएं मेडिया हाुस के मालिक के ओपर चार-चार E.D. के केसिस बना रख़्ा है इनोंने आप भी उनकी जगह होते आप भी यही करते मजबूरी है उनकी जिस दिन ये पता चलिया ना मोधी जा रहा है ये देखना ये मीडिया खा जाएगा इनको पकड़ा अभी मजबूरी है सब की सब की मजबूरी है मीडिया वालों के एक-एक मीडिया हाउस के मालिक के उपर इनोंने चार-चार जब मर्जी जेल में डाल दें इसको सब को दरा रखा है इनोंने पत्रकार दरे पड़े हैं रिपोर्टर दरे पड़े हैं इसे आप सुन रहे हैं अरविंद केजरिवाल जी को इनके हिसाब से नरेंद्र मोधी सरकार पत्रकारों को डरा रही है आज देश देख रहा है कि पत्रकारों को डराने का प्रयास कौन कर रहा है कहते थे कुर्सी में ही दिक्कत है किसी के बारे में बावना किशोर के साथ हमारी रिपोर्टर के साथ एक मैला एक बेटी के साथ जो कर रहा है वो देख रहा है देश बावना किशोर की खिरफतारी को चोतरफा गलत बताया जा रहा है हर कोई हर कोने से देश के कह रहा है कि ये गलत हुआ है कानून के जानकार तक पूर्व अटोर्णी जनरल मुकुल रोतगी ने तो पंजाब पुलिस की कारवाई को पूरी तरह मंगड़न्त बता दिया उन्होंने का कि SCST Act वाली कहानी पूरी तरह जूटी है एक बार सुनिए मुकुल रोतगी इतने बड़े वकील क्या कह रहे है सुनिए मेरे इसाब से पुलिस ओवर रीच तो क्लियर है ता पुलिस ने ओवर रीच किया अपने आप या अपने पुलिटिकल मास्चर्स के लिए किया यह मैं नहीं कह सकता लेकिन पुलिस का एक्शन गलत है और बड़े खेल की बात है कि बैजिस्ट्रेट का एक्शन भी मेरे हिसाब से गहर कानूनी है इसलिए आप आज हाई कोर्ट मूव करें और अगर आपको हाई कोर्ट में भी रिलीव नहीं मिलती आज शाम या कल तो सुप्रीम कोर्ट में साड़े दस बजे इसको चीफ जस्टिस और इंडिया के सामने मेंचन करना लाजमी होगा मेरी राय ये है मैंने आपको कल भी कहा था कि देखिए आप इमिजेटली हाई को मूव करिए आज सेटेडे हो गया है इस रिमांड के ओर्डर से आप सीधा आई कोर्ट जाएए चीफ जस्टिस से रिक्वेस्ट करें के शाम को बेंच बैठे और कोर्ट बैठे और इसको रिहा किया जाए और अगर वो नहीं होता तो आप सोबार को सुप्रीम कोर्ट आईए मैं सुप्रीम कोर्ट में रहूंगा और हम इसको सुप्रीम कोर्ट में मेंचन करेंगे मुकुल रोतगी कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट तक मामला ले जाना पड़ेगा तो वो खुद ले जाने में मदद करें लेकिन इस वक्त मैं दर्शकों को बता दू कि टाइमस नाउ नवबारत की टीम ये लड़ाई हर मोचे पर लड़ रही है क्योंकि ये लड़ाई इस देश के लोकतंत्र की लड़ाई है ये लड़ाई इस देश के हर आम आदमी की लड़ाई है बॉस आपके पैसे से 45 करोड रुपे का शीश महल खड़ा हुआ था हमारी जिम्मेदारी थी कि हम तत्तियों के साथ एक्सपोस करें हमने किया हमारी जिम्मेदारी थी कि हम अर्विंद केजरिवाल को मौका दें जवाब देने का हम उनके पीछे दोड़े हम को एक तरपा स्टोरी नहीं चला रहे थे यह जो हमारी रिपोर्टर गई थी अर्विंद केजरिवाल जी से ही जब आप पूछने गई थी कि सर आपका पक्ष क्या बता तो दीजिए और उसके बाद बावना के साथ क्या होता है यह देश देख रहा अगर आज इस देश के नेताओं को यह एहसास हो गया कि हम तो इस देश के आम आदमी को जैसा मन चाहे वैसा अपनी ताकत से गुमा सकते हैं कंट्रोल कर सकते हैं तो बहुस लोगतंतर खत्म हो जाएगा और इसलिए मैं कह रहा हूँ यह एक भाबना की लड़ाई नहीं है यह किसी नवभारत की लड़ाई नहीं है यह इस देश की लड़ाई है हर माँ बहन बेटी की लड़ाई है हर पिता और भाई की लड़ाई है बेटे की लड़ाई है कि आपका कोई अपना जब काम पर निकले तो उसके साथ यह नहीं होना चाहिए और इस वक्त की बड़ी खबर बावना को हाई कोट से बेल मिल गई सबसे बड़ी खबर बावना को हाई कोट से बेल मिल गई है सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे है टाइम्सनाव नवबारत की रिपोर्टर बावना को हाई कोट से बेल मिल गई है ये खबर इस वक्त आ रही है जो लोग कह रहे थे कि भाई कोट में विश्वास रखिए उनके लिए आज कोट से ही फैसला आ गया हाई कोट से और सबसे बड़ी बात बावना किशोर को हाई कोट से बेल तो मिली गई है सवाल उट रहे हैं पंजाब अर्याना हाई कोट में बावना को जमानत दे दी है इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं और ये आम आदमी की लड़ाई जो थी इसमें आम आदमी जीत रहा है हाई कोट से बेल मिली है और हाई कोट ने ये भी कहा है जज ने ये भी कहा कि जो लड़की बाहर से रिपोर्टिंग के लिए आई उसको जाती के बारे में कैसे फता चल जाएगा जो कहा जा रहा था कि जाती सूचक शब्द का इस्तमाल कर लिया यही सवाल हम खड़ा कर रहे थे और आई कोट में भी वही का कि अगर लड़की बाहर से रिपोर्टिंग के लिए आई है किसी से मान लीज़े जगड़ा भी हो जाएगा उसको कैसे पता चल जाएगा कि भाई जिससे जगड़ा कर रही हूँ उसकी जाती क्या है उसको कैसे पता चला जो आरोप लगा दिया गया कि जाती सूचक शब्दों का इस्तमाल किया गया तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है यह और नाविका जी सुशान मैं इस वक्त आपको बताना चाहती हूँ अभी जो हमारे लॉयर्स है उन्होंने कहा है केस जो है इसमें इंटेरिम बेल दी गई है सिरफ भावना को दी गई है मृतुनजे और परमिंदर अभी भी जेल में है पूरी मुद्दे पर कल बहस होगी क्योंकि एड्वोकेट जेनरल सबसे बड़े उनके जो वकील है पंजाब सरकार के वो आए है बेल अपोस करने के लिए तो आप समझ सकते हैं किस तरह से आमादवी पार्टी इस केस को ले रही है और इंटेरिम बेल भावना को दी गई है हमारे दूसरे दोनों रिपोर्टर अंदर रहेंगे लेकिन इस वकत की बड़ी खबर ये है कि मेरिट्स पर केस कल दलीले होंगी लेकिन ये पाक्षे नाभिका जी जो हम सवाल उठा रहे थे कि भाई ये कहा जारा बावना गई जाती सूचक शब्दों का इस्तमाल कर दिया लड़ाई में इसलिए SCST Act लग गया अगर जज़ को भी लग रहा है कि कोई आज ही आया है और लड़ाई में SCST शब्द का कैसे इस्तमाल हो जाएगा ये अपने आप में बड़ी बात है बिलकुल और ये सवाल पूछा गया है वहां जज़ द्वारा कोट में कि ये किस तरह का केस है कैसे SCST Act लगाया गया है इस केस में लेकिन इस वकद हमने कहा था हमने कहा था ये कि इस वकद सबसे बड़ी अदालत होती है उपर जो हमें बहुत सा विश्वास भी देती है और हमें बहुत सारा हमारा जो पूरी लड़ाई है उसका दम हमें इसी से आता है आज हमारी कोट में इंटेरिम जमानत भाबना किशोर को मिली है और उसके बाद कल इस मुद्दे पर फिर से बहस होगी और दूसरे दोनों हमारे बड़ी ख़वर आ रही है कि कोट में ओरडर पढ़ा जा रहा है बाबना को जमानत मिल गई है हाई कोट से बेल मिल गई है और मैं बार बार कह रहा हूँ ये बाबना की जीत नहीं है ये इस देश की जीत है कि आप देखिए एक पूरा सिस्टम खड़ा हो जाता है सवालों से बचने के लिए हमें ये बताया जा रहा है कि इस तरह के सवाल पूचे गए अभी और अभी भी डिक्टेट किया जा रहा है शायद जो दलीले हैं वो कल इस पर बहस होगी लेकिन इस वकत हमें अपने आपको रोकना पड़ेगा बाती क्या कहा गया है लेकिन इंटेरिम बेल इस बिंग ग्रांटेट डू दे लेडी ये हमारे रिपोर्टर ने वहां सुना है तो सुशान जी शायद हमें इस वकत दिल थाम के बैठना है क्योंकि पूरा ओर्डर अभी डिक्टेट नहीं हुआ है इस पर आगे क्या होगा अभी मैं चाहूंगी कि हम गौरव के पास ना जाएं क्योंकि इस वकत हमें वेट करना है हमारे लॉयर हमें क्या बताते हैं क्योंकि लॉयर का मेसेज अभी मेरे फोन पर आया है और लॉयर का कहना है और इस बिंग डिक्टेटेट प्लीज वेट तो हम अभी इंतजार कर रहे हैं हमारे लॉयर जब बाहर आएंगे तो हम उनसे बात करके केस की पेचकी को समझने की कोशिश करेंगे लेकिन जब समय मांगा था एड़ोकेट जेनरल ने तो हमारे लॉयर ने ये दलील दी थी के हमें भाबना की कम से कम इंटेरिम बेल दे दी जाए और पूरे मुद्दे पर अगर बहस होनी है तो वो कल सुबह भी हो सकती है और शायद जज ने इस पर गौर फरमाया और उसके बाद शायद ये तै किया है कि इंटेरिम बेल अभी एक भाबना को दी जाए मुरुतुनजे और परमिंदर का जो केस है और भाबना को भी कल शायद कोर्ट में प्रेजेंट रहना पड़ेगा ये इंटेरिम बेल है सिरफ ये पूरी बेल नहीं है तो इसका मतलब कि कुछ कंडिशन भी होंगे उसमें तो जब तक ये कंडिशन ना आ जाएं हमें इंतजार करना पड़ेगा कुछ और समय तक क्योंकि अभी ओर्डर डिक्टेट हो रहा है बड़ी खबर इस वक लेकिन ये है देश चुकी परिशान था चिंतित था कि भावना जो है वो जेल में है ये कैसे हो गया ये क्या हो गया कोट ने भी कुछ वाजिब सवाल उठाएं हैं और उन पर कल बहस होगी लेकिन इस वक बड़ी खबर ये है कि अंतरिम जमानत जो है अंतरिम बेल वो भावना को मिल गई है ये बड़ी खबर आ रही है और नाविका जी और जानकारी लेने गई है कि भावना को लेकर क्या जानकारी मिल रही है लेकिन भावना को अंतरिम बेल मिल गई है ये बड़ी खबर इस वक कि हम आपको बता रहे है बावना किशोर को हाई कोट से अंतरिम जमानत मिल गई है बावना को लेकर पूरी सुनवाई जो है वो अब कल जो है वो कोट के अंदर होगी लेकिन हाई कोट ने भी अरोपी को जब जानती नहीं थी तो जाती सूचक शब्द कैसे इस्तमाल हुआ इस पे थोड़ी जानकारी दीजिए क्योंकि आप सोचिए इस पूरे मामले में पंजाब सरकार के जो सबसे बड़े वकील होते हैं उनको लगा दिया गया कि आप जो है इसमें जाकर पैरवी कीजिए मतलब अरविन के जिवाल जी ने ऐसा लगता है इसको नाक की लड़ाई बना लिया लेकिन वहाँ पर भी भावना को जमानत मिल गई है अंतरिम जमानत मिल गई है और ये पूरा मामला जो है वो कल हाई कोट में सुना जाएगा हमें पूरा विश्वास है कि हाई कोट एक-एक पक्ष को सुनेगा और नियायक है लेकिन इस नियायका इंतजार देश कर रहा था हमारे साथ कुछ महमान भी जुड़ गए हैं विक्रम सिंग, पूर्व डीजीपी, हर्शवर्दन त्रिपाटी सीनिय जर्नलिस्ट, संगीत रागी पॉलिटिकल एनलिस्ट और अश्वनी उपाध्याए एडवोकेट है, सुप्रीम कोट के हमारे साथ जुड़ गए है अश्वनी उपाध्याई जी मैं आपसे शुरू कर रहा हूँ भावना को अंतरिम जमानत मिल गई है और हाई कोट अश्वनी ने बड़ा एहम प्रश्ण पूचा है कि जब आरोपी को जानती ही नहीं थी जिसने केस एफाई आर कराई है उसको जानती ही नहीं थी तो जाती सूचक शब्द का इस्तमाल कैसे किया इस प्रश्ण में बहुत कुछ छुपा है क्या नहीं सुसाद जी देखे पहली बात तो भावना को आज बेल को मिलनी ही थी जिस तरीके का पूरी तरीके से फेक केस बराया गया और आप चार साड़े चार बज़े आप उसको ठाने ले जाते है राद को नौ साड़े नौ तक अपने पॉलिटिकल मास्टर का वेट किया जाता है कि कौन सी धारा लगानी है कौन सी धारा नहीं लगानी है फिर डिसाइड हुआ होगा चार घंटे में काम को रहसी एस्टीब लगा दो जिससे कि नीचे की मैस्टेट को इसको बेल न दे पाए कि सारा हुआ है मन्थन हुआ है उसके बाद हुआ है लेकिन एक बात तो तय है मैं आपसे एक रिक्वेस्ट भी करूँगा कि किसी दिन आप तीन बीमारियों के उपर अपना जो आप निउस की पार साला करते हूं तीन बीमारियों पे करिए लेकिन कहीं न कहीं जो भरस्टा चार का पहले आरोप था भावना की गिरफतारी और भावना के खिलाफ अपने सीनिर एडवोकेट्स को खड़ा करना फिर भावना के बेल का बिरोज करना अज़ा ये भी बताईए कि कितना ये सामानने है कि एक इस तरह का रोड रेज का मामला जिसमें सेस्टी एट लगा दिया जाता है उसके लिए राज्य सरकार का सबसे बड़ा वकील हाई कोर्ट में पहुँच जाए बेल अपोस करने नहीं ये भावना और इनफेक्ट निउस आपका टाइमस नाव भारत तो केवल एक जरिया था वो पुरे देश के मीडिया को सबक देना चाहते हैं कि अगर हम से सवाल पूछोगे हम तुमारा ये हसर करेंगे हमारे पास दिल्ली में पुलिस भले नहीं है हमारे पास पंजाब में पुलिस है हम तुमसे दिल्ली में निपट नहीं पाएंगे लेकिन हम पंजाब में तुम्हें आयसा सबक सिखाएंगे तुम्हें S.C.S.T. भी लगाएंगे मैं तो आपको ये भी कह रहाँ सुसान जी ये तो भावना थी तिन्होंने CST लगाया ये भी हो सकता है अगर वो मेल कोई पत्रकार होता है तो हो सकता है बलातकार का भी लगवा देते करना क्या है उनको अरे जब जूटा केस खड़ा करना है तो बलातकार का भी आरोप लगा दो लेकिन सार इस देश में अदालते हैं कुछ लोग भूल जाते हैं कि इस देश में अदालते भी हैं एक जनता की भी अदालत है जो सब देख रही है कि दिल्ली का बेटा क्या वहवार कर रहा है देश की बेटी से और इस देश में कानूनी अदालते भी हैं वो भी देख रहे हैं, वो भी नियाए करेंगे, इस पर विश्वास था सबका, हम और बाकी महमानों से एक एक रियक्शन ले लेते हैं पहले, संगीत रागी जी अंतरिम जमानत बावना को मिल गई है, आपका रियक्शन जान लीजे कि अरविंद केजरिवाल के बारे में जब से आपने सीस महल दिखाया है, आपने अरविंद केजरिवाल की जो पूरी पुलिटिकल कैपिटल थी, आपने उसे एक दिन में द्वस्त कर दिया है, अरविंद केजरिवाल रोज नंगे हो रहे हैं, और उनको आठ लाग का परदा हो, चाहे वो सीस महल चार ओर से दिवार खड़ी कर लें, वो अपने उनका नंगापन पूरा देश देख रहा है, पहला नंगापन देखा कि वो नैतिकता और चरित्र के मामले में कहां पर खड़े हैं, जो आदमी आम आदमी का परतनिद्व करते हुए अपने आपको बहुत कहता था, और एक बहुत हाई मोरल स्टेंडिंग था, उसको उसको आपने एक्सपोज कर दिया है, वो आज कहीं म दिखाने लायक नहीं है, कई बारा आप देखते हैं, बलतकारी जोग बाहर निकलता है, तो मुह अपना ढके हुए रहता है, आज राजनेतिक तोर पर लगभग वही दसा, दुरदसा जो कहले, वही अरबिंद केजरिवाल की है, दूसरी बात, सत्ता का कैसे दुरूपयोग अब्यक्ति कर सकता है, यह इसका फ्रस्टेशन भी है, और दूसरी बात, यह बताता है कि आदमी कितने नीचे अस्तर तक जाकर के वार कर सकता है, एक महिला पत्रकार को, जो यहां से दिल्ली से पंजाब गई है, बिलकुल वाजिब सवाल है, किसी को आप से सवाल पूछ र अश्वनी उपाध्याए और त्रिपाटी जी, इनके सरनेम से फिर भी कोई समझ जाए, मैं तो आज तक आपकी जाती नहीं जानता, कि संगीत रागी किस जाती, और ना हमारी कभी चर्चा हुई है, मैं तो कितने सालों से आपके साथ शो कर रहा हूँ, बिलकुल, बिलकुल मैं तो कह रहा हूँ, मैं वही बात कह रहा हूँ, कि कोई देखे, पुरुस में इस प्रकार की मानसिक्ता थोड़ी बहुत होती भी है, सुसान जी, महिलाओं में मुझे मैं इतना छात्रों के बीच में बुठता बैठता हूँ, या मैं कह सकता हूँ, बड़े दावे के साथ कर सकता हूँ, उनमें ये लगभाग नगन्य होती है, यो कभी इस प्रकार की बातें नहीं कर सकते हैं, हमने वीडियो दिखाए, कि भाई उसके पहले भी जब भावना को रोका जा रहा था, कि अर्विंद केजरिवाल वहां सड़क से गुजरने वाले हैं, ये टीम भावना ने वहां किसी से कोई गाली का लौज नहीं की, वो बिचारी पूचती रही कि सर मैं हम क्या कर रहे हैं गलते हैं, इतना बता दीजिए, वो लड़की को कह रहे हैं, कि भाई उसने गाली दे दी और कह दिया गाड़ी चड़ा दो, और संजे जिंग ने तो ट्वीट मौजूद थे, हमारे पंजाब के रिपोर्टर, जो वहां मौजूद थे और उनकी आँखों के सामने सब कुछ हुआ था, मनोज, मैं चाहता हूँ आप देश को बताएं, कि उस वक्त क्या हुआ था, भावना और जब पूर्या क्रू वहां पर था, आपने देखा क्या बिल्कुल, शुजान, देखे, सच्चाई की आखिरकार जीत हुई है, और भावना को पंजाब और हर्याणा हाई कोट ने अंतरिम जमानत दे दी हैं, और जिस तरीके से कोट में दलीले दी गई, हाई कोट में ये माना है, अपने आदेश में, कि ऐसा लगता है कि जिस तरी बिल्के से जो भावना है, जो कर्स्पोंडेंट है, टाइम सान अभारत की, वो नवेटा से चल कर आई थी, और ऐसा नहीं हो सकता कि वो जो कंप्लेनेंट है, उनको पहले से जानती हो, उनकी जाती के बारे में जानती हो, तो ये एक बड़ा ग्राउन बना उनको अंतरिम ज मेजरिवाल इंटर हुए, उनका काफला निकला, उसके बाद हम वहां से मूव होगे निकलने के लिए, लेकिन उसी बीच ये पूरा घटना करम है, जो बताया जा रहा है कि किस तरीके से जो इनोवा कार है, उसमें जो हमारी गाड़ी थी, ऑफिस की, उसको एक एरिक्षा के साथ उसकी तक्कर हुई, और उसके बाद उसमें जो कुछ महिलाएं थी, उन्होंने कहा कि उनको चोट लगी है, उनका मॉवाइल तूटा है, लेकिन ये आचानक कि ये कैसे हुआ, ये समस्थे पर है, क्योंकि गाड़ी जिस वक्त तक्कर की बात कही जारी, ये गाड़ी ख चुके हैं, उन्होंने भी कहा कि भाई ये तो SCST Act लगाया गया है, इसा लग रहा है, और इसलिए पूरी कहानी जो है, वो रखी गई है, एक बार गौरव के पास भी चलते हैं, गौरव और क्या जानकारी मिल रही है, इसको लेकर? कोई आधार नहीं है, और कोर्ट ने इस जो पूरी कारवाई रही, कानूनी कारवाई पंजाब पुलिस की तरफ से, उसको माना है कि कहीं न कहीं वो फॉल्टी थी, गलती, यही वजा है कि भावना को जो अंतरिम जमानत है, वो दे दी गई है, और अब इस मामले में जो हमा और बात बताता हूं, विकरम सिंग जी, इस पर आप रियाक्ट कीजिए, कि बावना को जो अंतरिम बेल मिली है उस पर, और हाई कोट ने जो प्रशन उठाया है उस पर, उससे पहले मैं दर्शकों को एक चीज़ और बताता हूं, यह जो पूरी जमानत पर पूरी यह आपको पता है क्यों नहीं हो पाई दर्शकों को मैं बताता हूं, अरविंद केजरिवाल जी ने पंजाब की सरकार ने अपने सबसे बड़े वकील को तो बेज दिया, कि जाओ जाके किसी भी तरीके से इस केस को देखो कि बेल ना मिले, लेकिन जब वो पहुँचे, तो पेपर पढ़ कर आता, इतनी जबरदस्त ये लड़ाई बना दी गई, कि आप सबसे बड़े वकील को बेजें, भले उसके पास पढ़ने का समय होना हो, उसकी माता जी की बेचारे की तबियत खराब हो, लेकिन तुम जाओ और भावना को बेल ना मिले, ये देखो, विकरम स सुषान जी, ये पूरा प्रकरण एक जूट का पुलिंदा है, आप समय तालिका को देखें, उससे हर चीज पश्ट हो जाएगी, चार बजे भावना को पिक अप किया, आठ पच्पन पे सायंकाल आपको सूचना मिली अपराद की, और 9.40 पे आपने अपराद पंजी कृत क किया, कोई भी अनुभवी विवेचक, पुलिस अदिकारी, और कोई भी नायरे ने अपनी विद्वता के चलते एक इंटरिम जमानत दे दी है, महा देखता तो महा देखता है, एडुकेट जनरल है, ये पिक्षा की जाती है, पढ़ करके आए, पढ़ करके अपनी बहस करें वो सही है, किसी की भी माता ये किसी परिवारी, अगर कोई बीमार पढ़ जाता है, दुर्भागे पूर्ण है, लेकिन इसकी आड़ में, अगर भावना जेल में रहे, ये बाकी लोग जेल में रहे, इसका कोई और चित्त नहीं है, और महा देखता के स्तर का अगर यह है, बढ़ा क्या केस था, कि जिनकी माता ये माठी बीमारें, वो एड़ुकेट जेनरल को कहा जा रहा है, दोड़ के जाओ, तुम जो है, सुनवाई दो, किसी थाने में ले जाकर कर दूँ, और आप बतादे कि वहां कौन किस जात का है, ये तो ऐसी ही अविश्वसनी बाते हैं और मानेनी याले ने बिलकुँ स्पष्ट देख लिया यह अविश्वस नहीं है इसको बिलकुँ निराधार है केवल प्रतारित करने के उद्देश से आपको लग रहा है खल खल भावना और हमारे बाकी सयोग्यों को पूरी है एक मिनिट आ रहा हूँ आपके पास अश्वनी जी की ए आठ पचपन पर पहली बार सूचना मिली गटना की और बारा बज़े से कागया की गटना होई थी बारा से आ पचपन तक गटना जो है लग राए आठ पचपन नो गटने गटना चलती ही रहे रोड रेज चलता ही रहा और उन्होंने 49 में FIR लिखी अगर सूचना पहली सूचना 8.55 पे मिली तो ये जो सूरे की रोशनी दिख रही है ये पंजाब में क्या सूरज रात 9 बजे तक चमकता है कि आप इस पे कुछ जानकार आप प्रकाश डाल सकते हैं ये जो पुलिस वाले दिख रहे हैं ये कौन है जो लेकर जाते हुए मैं एक मिनट आप आप अकील का रियाक्शना है कि आल है कि अदूरह कम करन बजाब में है ये प्रजाब में कुछ कर द्रट कि रहे हैं क्यों आप ऑंजाब वुलोंगरे पंजाब का जामारे हुए को लखची जानी तो पिरसंत determ balance प्रकाश बहरा कि प्रकाश टीलिर चीन का जाप जाब टूपताव बत And not only that, the way they have registered within one hour without even verifying the facts, they registered and put her behind the bars. So that concern we depicted before the court. The Advocate General has made a lot of argument and the court said that we will hear later on. Sir, I just want to ask you one question. Mr. Sumitra, you were talking about the abuse of power in this case. So can you please little bit elaborate to our viewers also because that is the need of the art to bring a clarity in this case. What has happened, this petitioner Bhavna was the reporter who was covering the Delhi Shishmail expose of the CM Kejriwal. We have placed on record the video where she has gone to the house of CM there and she was obstructed by the party of the CM. And thereafter she comes to Ludhiana on an invitation in respect of the same CM inaugurating a Mohalla clinic at Ludhiana. On seeing her, we have placed on record a video clip where she was not permitted to go inside. And the story put forth now putting this IFIR is that she was on the back seat of the vehicle and being driven in one Nova vehicle and the driver and the camera band was sitting. And allegedly that vehicle hit two ladies who was going to attend that Mohalla clinic function. And ultimately her mobile was broken and all those IPC offenses which has been attributed is totally billable. And on the face of it, it is not believable. But the main intention of the police apparently was to indict this press correspondence. And they attributed a line to her that she came out of the car and she spoke the caste of the person who was a bystander in the public. So what we have told the court, a bystander, the reporter belongs to Delhi and Noida. She comes to Ludhiana. There is a public at large. How she will come to know that is a particular caste of the person? Mr. Bhatral, we have also seen that court has also observed that accused and the complainant should be known to each other if such type of offense is going to be made. This is the law while interpreting SCST Act that first of all they have the knowledge of the caste of the person and they should know each other and prima facie you can't indict a person simply by using that caste and attributing SCST Act. This is what the court has observed. and reading of FIR shows that there is not an aorta of a word that they were known to each other or the other person was aware of the caste. So what was the final outcome of this hearing which was going on if you can elaborate? The court was prima facie agreeing that these cases, prima facie is false and these provisions of SCST are not attracted. And at least petition number one, who is a lady, 31 years old and a senior correspondence of Times now, she should be granted interim bail. Whatever objection the state is having to the main petition or main case, that will be heard on Monday. So we have seen that during the hearing sometime it was also halted. What was the point which you were discussing in the court and for the sometime this hearing was halted? We were saying that she is a lady and she is getting panic attacks. She has been suddenly put to such a jail and in the evening and the way they have treated her, the FIR is not given. Then the state said we will confirm that whether there is such situation. They came back and they said medical we have got it done, there is nothing of that sort. We said medical will not depict and the way they have attributed the false allegation against her, the same kind of medical they will get it done. And we insisted that at least not the other two, they are men, they can live. At least this lady should be granted bail being a woman only and a senior correspondent. And the case will be coming up on Monday? Monday. It will be heard on Monday with the main petition as well as the interim bail of the other two people. So, sir, if you can elaborate in Hindi also, because we have a lot of viewership, if you can elaborate about all the proceedings which has happened in the court, you can tell us a little bit about Hindi. Today we have a petition, a FIR which the Lodhiana Police has, Dimes Now's correspondence, Bhavna Gupta, and two drivers and one cameraman registered for the time this morning. We have approached the question today. High Court में approach किया था. और FIR की कापी जो आज हमें custody के बाद court के थूरू afternoon में मिली, उसके हमने contents पढ़के, एक questioning of the FIR और bail and interim bail का हमने यहाँ पर हाई कोट में आए. और हमने यह हाई कोट को कहा कि जो custody itself है, on the basis, जो allegation FIR में है, उसके basis पे custody for a single minute is illegal. क्योंकि जो allegation complaint है, उसमें कोई भी offense SCST Act का बनता नहीं. और वो जो offense attribute किया हुआ है, अगर उसको true भी मान लो, तो उससे कोई allegation approve नहीं होता, जो requirement section 3 की है, जो allegation उनके खलाफ लगाया गया. तो आग कोट ने पूरी hearing सुनी, बीच में आग कोट ने ये hearing resume भी की, halt भी की, तो थोड़ा उसका भी explain करिए, क्योंकि पूरे देश में दशक देख रहे हैं. इसमें जो main हमारी contention ये थी, कि दूसरी side time मांग रही थी, कि हमारे पास time नहीं है, तो आज नाच सुनके इसको urgent किया जाए, तब हमने urgent किया कि ये जो petition number one है, वो 31 years old lady है, इसको आप इतनी देर जेल में नहीं रख सकते, और Supreme Court की judgments हैं, कि अगर custody illegal है, तो उसको immediately relief देना है, उन्होंने verify करने के लिए, कि what is her medical situation, उसके लिए time लिया था, केस देया और बाकी दो लोगों के लिए इंटारिम बेल देगे हैं, तो बिलकुल अगर बात करें, तो we have seen that huge relief to Bhavna Gupta and she has got a relief from Punjab and High Court because तो बड़ी खबर हम आपको इस वक की बता रहे हैं, Times Now नव भारत की reporter Bhavna Kishore को High Court से अंतरिम जमानत मिल गई है, और पूरी बहस जो हुई उसमें ऐसा लगता है, कि जैसे यह प्रयास था कि कैसे भी आज बेल न मिले, यह प्रयास था पंजाब की पुलिस का, पंजाब की सरकार का, लेकिन इस बात को सुना गया, High Court ने बातें सुनी, High Court को भी यह लगा, कि बाई जब यह तर्क रखा गया, कि जो SCST Act लगता है, उसमें कम से कम दोनों लोग एक दूसरे को जानेंगे, तब ही तो जाती जानेंगे, जाती सुचक डाली देंगे कैसे, और F.I.R. में आप पढ़ लीजे, कहीं भी भावना और वो जो अपने आपको फीड़ित बता रही है, महिला वो जो है, इक दूसरे को जानते हो, वो तो कोई कनेक्टी नहीं है, भावना दिल्ली से गई, वो पंजाब में जो है, वो जा रही थी महिला, मौलना क्लिनिक के कारेकरम में शामिल होने, और वहाँ पर कैसे जाती सूचक शब्द का इस्तमार हो जाएगा, तो इसलिए कोट भी पूछ रहा कि जब नहीं जानता है, तो कैसे जाती सूचक गाली दे दे, और इसलिए जो प्रश्ण उट रहा था, कि क्या है CST Act लगाकर, भावना को हमारे सयोगियों को जेल में डाल दिया जाए, देज बार में पत्रकारों को मेसेज दे दिया जाए, कि हेलो अर्विन्द केजरिवाल से सवाल पूछने के हिम्मत न दिखाना, क्या वो सब कुछ जो है इसलिए किया गया, और आज देश देख रहा है, देश देख रहा है कि क्या हुआ है और कैसे हुआ है, हमार साथ महमान बने में आश्वर्द अंत्रिपाटी, आपका रियाक्शन बावना को जो जमानत मिली है, अंत्रिम जमानत, कि सच को आप बहुत देर तक छिपा कर रख नहीं सकते, फिर वो दुनिया के किसी हिस्से में हो, या भगवन कमान शासित और अर्विंद केजरिवाल निर्देशित पंजाब राज्यों भारत का, संभव नहीं है, यह भ्रम हो जाता है, सत्ता का घमंड, सत्ता का हैंकार तो उत्तर कोरिया के ताना शाह को भी बहुत है, वो कहता है हमारी तरह से बाल बनाओ, हमारी तरह से चलो, हमारी तरह से रहो, हम जो बोलते हैं बस वही सुनो, हमारे कहे के अलावा कुछ मत करो, तो ऐसा भ्रहम दुनिया में बहुत से तानाशाहों को अलग-अलग समय पर हुआ है लेकिन भारत में किसी की तानाशाही चली नहीं है और अगर इस तरह से एक कोई मीडिया हाउस, एक कोई टीवी चैनल, एक कोई रिपोर्टर किसी नेता का सच बताता है, और उस सच का जवाब देने की बजाए वो पुलिस भेजता है तो एक बात और स्थापित हुई सुशान जी वो जो शीश महल का सच था, वो जो पत्थरों में चेहरा देखकर चमकने की नई चीज चली है अरविन केजरिवाल के पहले किसी मुख्यमंतरी ने किया नहीं और पत्रकार तो इसके लिए तयार रहता है उनको पता है कि यह ऐसे नेता आएंगे उनके हाथ में पुलिस होगी तो उसका दुरूपयोग होगा और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भारत का लोकतंत इन नेताओं को आइना जिखाब है का हिसाब है यह तो पीम और हो मिनिस्टर को पता चला उठवा लेंगे कल की बढ़ उठाओ पीम ने इसा गईसे बोल दिया तो शाइन जी सवाल किया जा सकेगा आपने सवाल किया तो था चैनल ने सवाल किया भावना किशोर को वहां पकड़ लिया जहां कोई तुक ताल नहीं था और मैं तो यह कह रहा हूँ कि देखिए हमने इसके पहले मवाके देखें हैं खुमार विश्वास बहुत बड़े कभी हैं आपके संस्थापक हैं इतनी उनकी पहुँच है फिर भी उनको हाई कोट जाना पड़ा तजिंदर पाल सिंग बग्गा भाजपा के नेता हैं हरिया आते हैं भुगतते हैं लेकिन लड़ते हैं क्योंकि हम सवाल भी पूचेंगे लड़ेंगे भी और ये लोकतंत्र ऐसे ताना शाहों को आइना दिखाएगा और जब घमंड तूटेगा ना तो चौराहे पर कोई पहचानेगा नहीं समझ में नहीं आएगा कि एक समय में जंत कर्स में आम आदमी पार्टी के वॉलंटियर नहीं पता नहीं हर्शवर्दन जी आज की डेट में लोगों ने ये भी देख लिया कि ना बंगला लेने वाले शीला दिक्षित के दस एसी पर सवाल उठाने वाले टैक्सपेयर के पैसे के लिए चाती पीट लेने वाले अगर पंदरा पंदरा लाग का बातरूम बना लेते हैं चार लाग का कमोड लगा लेते हैं साड़े तीन करोड का मारबल लगा लेते हैं आठाट लाग के परदे लगा लेते हैं तो वो सच भी सामने आ गया और जो लोग हिटलर शाही देश में बताते हैं लोगतंतर खत्रे में बताते हैं, वो खुद कितना लोगतं तरमानते हैं, वो भी लोगों के सामने आ गया कि चार सवाल पूचने वालों पर अचार में से पता नहीं किसी ने देखा था कि हमारे reporters पर जो है वो किसी तरीके से sexual harassment का आरोप लग जाए वो तो यही भावना थी हमारी reporter जिसने हमारे दो पूरुष reporters को protect किया बताया कि भाई इन लोगों ने कुछ नहीं किया camera में सारी तस्वीरे record हो गई हो बोलोक कोई इनकी पुलिस थी, ये काम किया और SCST Act जैसे लगा दिया गया एक बार हमारे सेयोगी मनोज के पास चलते हैं मनोज कोट ने जो ओर्डर दिया है वो आ गया है क्या आपके पास क्योंकि मैंने अगर वकील को सुना तो ऐसा लगा मैंने सुना कि शायद कोट ने प्राइमा फेसी केस को फॉल्स भी माना है लेकिन क्या ऐसा ओर्डर में भी लिखा है क्या आपके पास जनकारी है मनोज आप सुन पारें मुझे देखे जी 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 मैं सुन पा रहा हूँ अभी और्डर की कॉपी आने वाली है हमारे पास लेकिन जब यह सुनवाई चल रही थी हम कोट रूम में ही महजूद थे और लगातार जो हाई कोट है उसने इस बात को कहा है कि जो SCST Act लगाया गया है और जिस तरीके से उसमें जिक्र किया गया है कि पहले गाड़ी की टक्कर हुई और गाड़ी में जो इरिक्षा में जो महिला आए थी उनके साथ बहस हुई और वहाँ पर जाती सुशक सब्ध कहे गए तो क्या भावना जो कि नुवेडा से चल कर आई थी वो लुद्याना में उस महिला को जानती थी पहले से क्या उनकी जाती के बारे में पता था प्राइम अफेसी लगता है कि ये तथ्य उतने सही नहीं है लेकिन फिर भी इस पर आगे इंवेस्टिकेसन में सामने आएगा लेकिन अंतरिम जमानत भावना को दी जाएगी ये बकायदा कोट ने कहा है तो लगातार जो हम जिकर कर रहे थे जिस ग्राउन का उसी ग्राउन को हाई कोट ने भी बनाएगी तो आज की सबसे बड़ी ख़बर टाइंस नाउन अवभारत ने कहा था कि आप जूटा केस लगाने का प्रियास कीजिए आप हमें डराने धमकाने का प्रयास कीजिए बाउंसर से पिटवाने का प्रयास कीजिए कुछ भी कर लीजिए लेकिन शीश महल पर प्रेशन पूचे जाएंगे और वो खुलासे होते जाएंगे मैं आपको ये भी बता दू दर्शकू हूँ जानकारी टीम अभी और काम कर रही है शीश महल के दस्तावेजों को लेकर और जानकारी मिलेगे वो भी दिखाएंगे और बावना को अंतरिम जमानत मिल गई है या आज की सबसे बड़ी खबर और की कॉपी आते उसकी डीटेल भी बताऊंगा एक छोड़ासा ब्रेक ले रहा हूँ